टिकनोलिजी हल दिन बढ़ती जा रही है हल दिन अपग्रेड हो रही है जिसकी वज़े से ना सर्फ human life easy हो रही है बलकि साथ-साथ दुनिया में भी बहुत तीजी से growth हो रही है और इस समय जो दौर चल रहा है वो चल रहा है electric vehicles का EV का दोस्तों EV vehicles ने ना सर्फ इंसानी जिन्दगी को एक आसान रास्ता दिया है जीने के लिए बलकि ये की फाइती भी है और टेसला पावर इंडिया प्राइबेट लिमिटेट क्या है इसके MD हमारे साथ बैठे हैं आये जानते हैं इनसे की company क्या है product क्या है और कैसे ये best services market में दे रहे हैं और सबसे बड़ी बात ये market में दो साल पहले ही आये है सिरफ एक ही focus होना जाए किसी भी company का consumer first और हमारे लिए भी consumer first ही है इसी approach को लेते हुए पिछले एक साल से हम research करने थे किस तरीके से EV two wheelers को आग की समस्या से या आग लगने की दुरगटना से बचाया जा सके जिसके लिए हमने EV suppressant एक fire suppressant EV के अंदर डालके उसको battery component जहां पर रहता है जहां आग लगने की संभावना रहती है वहीं फिट कर दिया है in case of any fire accident तो आग शुरुआत होगी battery से और within 10 seconds उस आग को वहीं पर suppress कर दिया जाएगा फैलने दिया जाएगा इसी वाइदे के साथ और इसी technology के साथ हमने पहली बार इंडिया में एवी लांच किया है विद फायर सप्रेशन लांच किया क्या खासियत है और इंडियन इंडस्ट्री को इंडियन एवी वहिकल इंडस्ट्री को कैसे यह ग्रोथ कर वा सकती है और इसका जो benefit है वह आम जंता तक, हम तक आप तक बाकी लोगों तक कैसे पहुंचेगा हमने 2021 में इंडिया में अपने बिजनस की शुरुआत की थी और बड़ी तेजी से हमने कस्टमर फस्ट के मोटो के साथ तरकी करी ग्रोथ की और आज मुझे गर्व है कि हमारे 10,000 डीलर्स हैं अलवर इंडिया और एक मिलियन कस्टमर यानि 10,000,000 कस्टमर को हम सर्विस दे चुके हैं प्रोड़क्स दे चुके हैं इन जस्टू येर्स एवी की डिमांड हमारे कस्टमर से और हमारे चैनल पार्टनर से बहुत देर से आ रही थी बट उस डिमांड को पूरा करने के लिए या कोई भी प्रोड़क्त लाँच करने के लिए हमारे लिए ज़रूरी था कि कोई ऐसी यूएस फी उसमें लेके आ हैं जिससे सेफटी भी हो और कंजूबर सैडिस्फाइड भी हो उसी के चलते इस R&D के बाद में हमने एश्वा के साथ पार्टिशिप करते हुए इस प्रुड़क्त को लाँच किया है आखरी बार जो मुझे याद है ओला के जब स्कूटर्स की बुकिंग हुई और डिलिवरी हुई उस समय बहुत सारे स्कूटर्स या कुछ और कपनियो स्कूटर्स में भी आग लगने की दुर्गटना है और उसकी ड्यूज आने लगी हमने तभी से यह चैक कर लिया था कि जब भी हम लाँच करेंगे इवी टू वीलर को हम फाय सप्रेसंट के साथ लाँच करेंगे फायर की दुर्गटना से बचाने की पूरे उपाय के साथ इसी कारण से हमने इसको लाँच किया है इसकी जो टेक्नालोजी है मैंने आपको बताया कि फायर सप्रेसंट इंसाइड यह एक बहुत ही छोटा सा यंत्र है बहुत ही चोटा से एक्विप्मेंट है जो कि आग को पूरी तरह से बुझाने में सक्षम है और इसको हमने स्कू कोटर चलेगा जब तक उसकी बैटरी चलेगी तब तक यह प्रोड़क्ट जो है फायर सप्रेसिट अंदर रहेगा और उसकी वारिटी कायम रहेगी अब प्रॉब्लम आती है मार्केट के अंदर तो उसके सॉलीशन आने बहुत जरूरी है हर प्रॉब्लम का हर सॉलीशन यह बहुत बड़े कंज्यूमर्स हैं और सबसे बड़ी बात है कि जब आप मार्केट शिफ्ट करते हैं यानि पेट्रोल डीजल से चलने वाली गाडिया जब एवी पे शिफ्ट होंगी तो यंग जिनरेशन के लिए नए और बिजनसमें के लिए या इन्वेस्टर्स के लि झाल